दोस्तों, हम लोग ज़्यादातर अपने देश के आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में काम करने वाले जाबाज सिपाहियों के बारे में जानते हैं, पर आज हम आपको कुछ ऐसे वीर जाबांज और निडर सिपाहियों के बारे में बताने जा रहे हैं, जो आपको शायद ही पता होगा। वो लोग अपने देश के लोगों के जान बचाने के लिए अपना जान देने को भी तैयार हो जाते हैं। आज मैं आपको इनमें से ही कुछ एकदम खास स्पेशल फोर्स के बारे में बताने जा रही हूँ। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वक्त जाया ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। नंबर दस सीरेट मटकाल। दोस्तों, इजराइल एक ऐसा देश है जो चारों तरफ से अपने दुश्मनों से घिरा हुआ है, लेकिन दुश्मनों से इस तरह घिरा होने के बावजूद भी आज उसको दुनिया के सबसे ताकतवर देशों में शुमार किया जाता है, क्योंकि इजराइल ने अपने दुश्मनों को बहुत बार युद्ध के मैदान में हराया है और इसी के कारण आज इजराइल के सैनिक को दुनिया में सबसे खतरनाक सैनिक माना जाता है। दरअसल इजरायली मिलिट्री को दुनिया की सबसे ताकतवर फोर्सेस में से एक बनाने का सबसे बड़ा क्रेडिट वहां की स्पेशल फोर्स यूनिट सीरेट मटकाल को दिया जाता है, जिसको साल उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित किया गया था और तभी से इस यूनिट के सिपाही होस्टेज रेस्क्यू और आतंकवाद को काउंटर करने जैसे न जाने कितने मिशंस में कामयाबी हासिल कर चुके हैं। इसी जबरदस्त रिकॉर्ड के चलते आज सीरेट मटकाल को दुनिया की सबसे ताकतवर स्पेशल फोर्स में से एक माना जाता है। नंबर नौ, स्पेशल सर्विस ग्रुप। ये पाकिस्तान की एक स्पेशल सर्विस ग्रुप है, जिसको आतंकवाद को काउंटर करने के लिए और खतरनाक मिशन को अंजाम देने के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। इनकी इसी काबिलियत की वजह से इनको दुनिया की सबसे खतरनाक special forces में से एक माना जाता है। इनका गठन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। इन लोगों को पहली बार उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध में तैनात किया गया था। पाकिस्तान की एसएसजी ने अफगानिस्तान में कई मिशन को अंजाम दिया है। ये कमांडोज अमेरिकन और रशियन कमांडोज के साथ मिलकर ट्रेनिंग करते हैं। पाकिस्तान की स्पेशल सर्विस ग्रुप ने उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान की इंडो पाक वार के दौरान पाकिस्तान की आर्मी को हेल्प किया था। नंबर आठ, जॉइंट टास्क फोर्स टू। दोस्तों, कनाडा को दुनिया की सबसे शांतिप्रिय देशों में से एक माना जाता है और कहते हैं कि कनाडा के लोग दुनिया में सबसे ज्यादा सभ्य और शांतिप्रिय स्वभाव के होते हैं। दोस्तों, कनाडा एक शांतिप्रिय देश होने के बाद भी कनाडा के पास एक खास किस्म का फोर्स है। इस स्पेशल फोर्स का नाम जॉइंट टास्क फोर्स टू है, जिसे कनेडियन special forces कमांडोज के द्वारा सन उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था और जब से इसकी शुरुआत हुई है तभी से ये फोर्स अपने एलाइज के साथ मिलकर दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में ना जाने कितने counterterrorism मिशंस को अंजाम तक पहुंचा चुकी है और इसी के चलते आज इसे दुनिया की सबसे ताकतवर स्पेशल फोर्स में से एक माना जाता है। नंबर सात, New Zealand special air service. दोस्तों, इसे न्यूजीलैंड की एस एस रेजिमेंट भी कहा जाता है। ये न्यूजीलैंड आर्मी की एक ऐसी यूनिट है जिसकी जड़ें वर्ल्ड वॉर टू के प्रसिद्ध लॉन्ग रेंज डेजर्ट ग्रुप से जुड़ी हुई है। ये यूनिट आकार में भले ही छोटी है, लेकिन दुनिया में इसकी रेपुटेशन बहुत ही ज़्यादा है। न्यूजीलैंड आर्मी के द्वारा इस स्पेशल यूनिट को साल 1955 में स्थापित किया गया था और तभी से ये unit direct action counter terrorism और स्पेशल ऑपरेशन को अंजाम दे रही है। इन्हें खासतौर से घने और खतरनाक जंगलों में मिशन को अंजाम देने का स्पेशलिस्ट माना जाता है। नंबर छह, स्पेशल बोट सर्विस। ये यूनाइटेड किंगडम की रॉयल नेवी की स्पेशल फोर्स है। स्पेशल बोट सर्विस फोर्स का गठन 1940 में किया गया था। समुंदर से जुड़े ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए और एसबीएस एयरफोर्स के द्वारा किए गए ऑपरेशन ज्यादातर सीक्रेट रहते हैं। इनका मेन काम स्पेशल ऑपरेशन को अंजाम देना, आतंकवाद को काउंटर करना और अनकन्वेंशनल वॉरफेयर करना है। मौजूदा दौर में स्पेशल बोट सर्विस फोर्स की बस एक रेजिमेंट है। नंबर पाँच, मार्कोस इंडिया। ये हमारी भारतीय नौसेना की एक ऐसी यूनिट है जिसको खास किस्म के मिशन अंजाम देने के लिए बनाया गया था। मार्कोस में शामिल होने वाले जाबान सिपाही हवा, पानी और जमीन तीनों जगह से ऑपरेट करने की पूरी काबिलियत रखते हैं। इस यूनिट के जवानों को मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर जैसे जगहों पर तैनात किया जाता है, जहां पर इस यूनिट के सिपाही air assault, close protection, direct action और हॉस्टेज को रेस्क्यू जैसे कामों को अंजाम देते हैं। भारतीय नौसेना द्वारा इस यूनिट को साल उन्नीस सौ सतासी में स्थापित किया गया था और तब से लेकर आज तक ये लोग ना जाने कितने नामुमकिन मिशन को अंजाम तक पहुंचा चुके हैं। इसी वजह से आज मार्कोस के सिपाही दुनिया के सबसे ताकतवर स्पेशल फोर्स में से एक माने जाते हैं। नंबर चार, जी आई जी एन। जी आई जी एन फ्रांस की एक स्पेशल फोर्स है। इसका गठन 1973 में आतंकवादियों और खतरनाक मिशन को अंजाम देने के लिए किया गया था और इसे फ्रांस की सबसे बेस्ट फोर्स में से एक कहा जाता है। फ्रांस में एंटी टेररिज्म ऑपरेशन को सफलता के साथ पूरा करने के लिए जी आई जी एन फोर्स की मदद ली जाती है। ये फोर्स आतंकवादियों के खिलाफ सटीक कार्रवाई करने में माहिर है। जब भी फ्रांस में कहीं भी एंटी टेररिज्म ऑपरेशन होता है तो जी आई जी एन फोर्स की मदद ली जाती है। ये कमांडो बड़े पैमाने पर वर्तमान में आतंकवादियों के खिलाफ काम कर रहे हैं। वैसे तो ये पुलिस टैक्टिकल यूनिट है, लेकिन ये commando counter terrorism operation, law enforcement और स्पेशल ऑपरेशंस को भी अंजाम दे सकते हैं। नंबर तीन, alpha group. Alpha group Russia की एक खास फोर्स है। दोस्तों, कहा जाता है कि रूस की अल्फा ग्रुप से ज्यादा कुख्यात और खौफनाक काउंटरटेररिज्म फोर्स पूरी दुनिया में और कोई नहीं है। अपने आक्रामक रवैये के लिए मशहूर अल्फा ग्रुप को Soviet Union Committee for State Security नाम की एक सिक्योरिटी एजेंसी द्वारा साल 1974 में स्थापित किया गया था। दरअसल ये यूनिट साल 1972 में म्यूनिक के अंदर हुए आतंकवादी हमले की वजह से बनाया गया था, क्योंकि उस समय दुनिया में आतंकवाद बहुत तेजी से बढ़ रहा था। इसलिए सोवियत यूनियन को लगा कि उन्हें एक स्पेशल काउंटरटेररिज्म फोर्स की जरूरत है और इस तरह अल्फा ग्रुप नाम की इस स्पेशल यूनिट का जन्म हुआ था। अब तक अल्फा ग्रुप ने बहुत से इम्पोर्टेंट मिशंस को अंजाम दिया है, लेकिन इनके आक्रामक रवैये के कारण अक्सर आम लोग भी इनका शिकार बन जाते हैं। इसी के लिए अल्फा ग्रुप को दुनिया भर में आलोचना किया जाता है। नंबर दो, Special air service. दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम की स्पेशल एयर सर्विस यानी एस आई एस एक ऐसी फोर्स है जिसको आज के मॉडर्न जमाने की special forces का ग्रैंडफादर कहा जाता है। दरअसल ब्रिटेन की इस स्पेशल फोर्स ने दुनिया को पहली बार ये दिखाया था कि स्पेशल फोर्स का असल काम क्या होता है, और फिर ये फोर्स सभी के लिए एक ऐसा मॉडल बन गया जिसको दुनिया भर के देशों ने फॉलो किया। ब्रिटेन की इस फोर्स को साल 1941 में lieutenant colonel sir David Stirling के द्वारा दूसरा विश्व युद्ध के दौरान एक रेजिमेंट के रूप में स्थापित किया गया था और उस महायुद्ध में ब्रिटेन के इस स्पेशल फोर्स ने बहुत अहम भूमिका निभाया था। दोस्तों, इस फोर्स को अब स्थापित हुए 80 साल बीत चुका है, लेकिन आज भी ये स्पेशल यूनिट direct action से लेकर counterterrorism तक के मिशंस को अंजाम दे रही है। नंबर एक, डेल्टा फोर्स। दोस्तों, डेल्टा फोर्स अमेरिकन आर्मी की एक स्पेशल यूनिट है जिसको कॉम्बैट एप्लीकेशन यूनिट और टास्क फोर्स जैसे नामों से भी जाना जाता है। इस यूनिट को दुनिया की सबसे रहस्यमयी फोर्स भी कहा जाता है क्योंकि इस यूनिट के सिपाही अक्सर सादे कपड़ों में अंडरकवर होकर मिशन को अंजाम देते हैं। दोस्तों, डेल्टा फोर्स में शामिल होने वाले सिपाही इतने हाईली स्किल्ड होते हैं कि उन्हें दुनिया के बेस्ट सोल्जर्स के लिस्ट में शुमार किया जाता है। ये सिपाही कॉम्बैट मिशन, हॉस्टेज रेस्क्यू और क्लोज प्रोटेक्शन जैसे सभी तरह के कामों को बखूबी पूरा करना जानते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। बाकी दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ऐसा ही वीडियो देखना चाहते हो तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।